हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप। आज हम SCERT की तरफ से दी जाने वाली सप्ताह पाँच पठन अभियान हिंदी की कार्यपत्रिका क्रम संख्या तेईस हल करेंगे, जो कि चौदह फरवरी दो हज़ार बाईस की है। बच्चों, यह कक्षा एक की वर्कशीट है और इसकी थीम है सच्ची मित्रता। यहाँ पर आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ पर अपने टीचर का नाम लिखेंगे। तो चलिए वर्कशीट हल करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। बच्चों, हम सबको कहानी पढ़ना बहुत अच्छा लगता है, तो चलिए आज की कहानी को हम एक नए तरीके से पढ़ने का आनंद लेते हैं। बच्चों, आज की कहानी तीन दोस्त में कुछ चित्र दिए गए हैं। कहानी को पढ़ते समय चित्रों के स्थान पर उनके नाम बोलकर कहानी को पढ़िए। तो बच्चों, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कहानी दी गई है तीन दोस्त, उस कहानी का नाम है और यहाँ पर कहानी के पात्र की जगह उसका चित्र यहाँ दिया गया है। तो आपको चित्र को देखकर पात्र का नाम बोलना है। जैसे एक हाथी और एक बकरी दोस्त थे, वे दोनों एक साथ घूमते और खाते थे। एक दिन दोनों घूमते हुए नदी के किनारे पहुंचे। बकरी ने हाथी से कहा कि तुम इस पेड़ की डाली को नीचे झुका दो ताकि मैं पत्ते खा सकूं। हाथी ने जैसे ही पेड़ की डाली को नीचे झुकाया, एक चिड़िया अपने घोंसले से नदी में गिर गई। बकरी चिड़िया को बचाने के लिए नदी में कूद गई। तभी हाथी ने अपनी सूंड से पकड़कर दोनों को बाहर निकाल दिया। दोनों ने हाथी को धन्यवाद दिया। अब हाथी, बकरी और चिड़िया तीनों दोस्त बन गए। तो बच्चों, आपको कहानी कैसी लगी? अच्छी थी ना कहानी? चलिए, कहानी पढ़ने के बाद अब यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं, इन प्रश्नों को करते हैं। दूसरा प्रश्न, कहानी के अनुसार कहानी का सही क्रम बताइए कि कहानी में सबसे पहले क्या हुआ। तो बच्चों, आप देख सकते हैं यहाँ पर कहानी का क्रम दिया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पहला क्रम है, हाथी और बकरी दोनों दोस्त हैं। फिर दूसरे क्रम में क्या हुआ, बकरी को भूख लगी थी, उसने हाथी को बोला पेड़ की डाली नीचे झुका दे। तो यहाँ पर हम दो नंबर लिखेंगे। फिर पेड़ की डाली हाथी ने नीचे झुका दी तो बकरी पत्ते खाने लगी, तो यहाँ हम तीन नंबर लिखेंगे। उसके बाद क्या हुआ, जैसे ही पेड़ की डाली झुकी तो चिड़िया अपने घोंसले से नदी में गिर गई। तो यहाँ इस चित्र में ये दिखाया गया है, तो यहाँ पर हम चार लिखेंगे। बच्चों, आप इस बॉक्स में लिखेंगे।
उसके बाद क्या हुआ, फिर बकरी चिड़िया को बचाने के लिए नदी में कूद गई। फिर हाथी ने दोनों को अपनी सूंड से पकड़कर नदी से बाहर निकाल दिया, जो कि आखिरी चित्र में दिखाया गया है। तो यहाँ इस चित्र में हम पाँच लिखेंगे। तो सबसे पहला ये चित्र, फिर यहाँ पर दो नंबर लिखेंगे, फिर यहाँ तीन, यहाँ चार और यहाँ पाँच। तो हमने कहानी के अनुसार कहानी का सही क्रम यहाँ पर बता दिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न तीन, बच्चों कहानी तीन दोस्त में आपको कौन सा पात्र सबसे अच्छा लगा और क्यों? अपने मित्रों को कहानी सुनाते हुए बताइए। तो बच्चों आपको ये कहानी अपने मित्रों को सुनानी है। फिर उसके बाद आपको ये बताना है कि आपको इस कहानी में सबसे अच्छा पात्र कौन सा लगा और क्यों। चलिए आपकी सुविधा के लिए इस प्रश्न का उत्तर मैं लिखता हूँ। मुझे तीन दोस्त कहानी में सबसे अच्छा पात्र हाथी लगा, क्योंकि उसने बकरी और चिड़िया को नदी में डूबने से बचाया।
तो बच्चों, ये Worksheet यहाँ कंप्लीट होती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.